नमस्कार, स्वागत करते हैं आज की सबसे बड़ी Breaking News में। सबसे बड़ी खबर लेकर इस वक्त की हाजिर हो चुके हैं। देखिए, एक तरफ आरजेडी लगातार इस बात का दावे कर रही है कि बिहार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा, तो आरजेडी के सांसद को आज गिरफ्तार किया गया है और गिरफ्तारी किस लिए हुई है इसके बारे में विस्तार से जानकारी दें। लेकिन उससे पहले अगर आप इस गिरफ्तारी का विरोध करते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर समर्थन दर्ज करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही साथ आज की बड़ी खबरों के अंदर बात करेंगे, जहां एक तरफ कोरोना के मामले कम पड़ रहे हैं तो दूसरी ओर लगातार लोगों के द्वारा मास्क और सैनिटाइजर समेत जागरूकताएं कोरोना को लेकर खत्म हो रही है और सरकार ने इसको लेकर क्या कुछ कहा इस वीडियो में विस्तार से बताया जाएगा। साथ ही साथ अब बगैर ड्राइविंग लाइसेंस कार या बाइक ड्राइव करना महंगा पड़ सकता है आपको भी। सरकार ने इसको लेकर नए नियम बना दिए हैं जिसको जानना आप सभी को बेहद ही जरूरी है। देखिए, सरसों ऑयल की कालाबाजारी किस तरीके से हो रही है, जहां सरसों ऑयल की कीमत तो बढ़ गई लेकिन किसानों का सरसों का कीमत नहीं बढ़ा, जिसको लेकर सरकार पर गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं और सरकार पर गंभीर सवाल क्या कुछ है विस्तार से बताएंगे। साथ ही साथ एक मोबाइल की कंपनी ने कम और सस्ते कीमत पर अच्छे एंड्रॉयड फोन देने का दावा किया है, जिसमें आपको बता दें कि मात्र पांच हजार की कीमत में अच्छे एंड्रॉयड फोन मिलेगा। तो यह विस्तार से जानकारी पांच मिनट के अंदर बताएंगे। नीतीश सरकार ने आज अहम और बड़े फैसले लेते हुए दो जातियों को विशेष रूप से दस परसेंट का जी हां आरक्षण देने का दावा कर दिया है। तो यह कौन सी जाति है विस्तार से बताया जाएगा। साथ ही साथ देश के तमाम किसानों के लिए सरकार का बड़ा ऐलान, अब किसानों को मिलेगा यह सुविधा और सरकार ने इस ऐलान को कर दिया है। देखिए, सरकार के इस ऐलान के बाद में अब किसानों के अंदर बड़ी गुड न्यूज, बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ गई है। सड़क बनाने के लिए सरकारी योजनाओं का शिलान्यास, अब गांव की सड़कों पर लगेगा सोलर स्ट्रीट लाइट। आप भी अपने गांव का नाम कमेंट में जरूर लिखें ताकि आपको भी इसके बारे में संपूर्ण जानकारी बताई जा सके। सोने और चांदी की खरीदारी करने के बारे में अगर आप भी सोच रहे हैं तो सोने और चांदी की कीमत में भारी गिरावट देखने को मिली है। इससे बड़ा सुनहरा अवसर आपको नहीं मिल सकता। देखिए क्या है पूरी खबर विस्तार से। साथ ही साथ इस बार मानसून बहुत ही पहले आने वाला है। बारह जून को मानसून बिहार में प्रवेश कर जाएगा और इसको लेकर मौसम विभाग ने क्या कुछ अलर्ट जारी किया है या विस्तार से पूरी जानकारी बताई जाएगी मात्र पांच मिनट के अंदर। साथ ही साथ आपको बता दें कि एक राज्य की सरकार ने लॉकडाउन से निपटने के लिए गरीब और निचले वर्ग वाले लोगों को दो दो हजार रुपए देने का बात कहा है और यह रुपए कैसे मिलेंगे इसके बारे में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में बताई गई है।
यात्रीगण कृपया ध्यान देंगे, यात्रा करने से पहले आपको इन बातों का रखना होगा ध्यान। और दरअसल कई रेलवे सेवाओं को बाधित किया गया है और इसके बारे में भी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में बताई जाएगी। साथ ही साथ आज की बड़ी खबरों के अंदर बात करेंगे, एक राज्य के सरकार ने शराब की कीमत को सस्ता कर दिया। दरअसल राजस्व की प्राप्ति के लिए और लॉकडाउन को जिया दूर करने के लिए, संकट को दूर करने के लिए शराब की कीमत को सस्ता किया गया। साथ ही साथ जीतन राम मांझी ने आज जी बड़ी बात कह दी और जीतन राम मांझी के पार्टी की ओर से यह बड़ा बयान सामने आया है, जिसके बाद में बड़ा भूचाल मच गया है। देखिए क्या है, क्या एनडीए में फूट का रास्ता साफ है, क्या जीतन राम मांझी तेजस्वी के साथ जाएंगे, या पूरी जानकारी विस्तार से बताई जाएगी। राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी गुड न्यूज निकल कर आ गई है। आपको बता दें कि राशन कार्ड धारकों के लिए सरकार ने एक नए और बड़े स्कीम का शिलान्यास किया है। तो सभी खबरों को एक एक कर विस्तार से बताएंगे। उससे पहले इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। खबरों को रोजाना देखने के लिए नीचे दिए गए लाल कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। आइए देखते हैं आज की बड़ी खबर विस्तार से। दरअसल एनडीए में जहां एक तरफ फूट का रास्ता दिख रहा है तो दूसरी ओर अब कहीं ना कहीं यह बात साफ है कि बिहार में आरजेडी की सरकार बन जाएगी। आरजेडी को सरकार बनाने के लिए महज 10 और 12 सीटों की जरूरत पड़ेगी। अगर यह 10 और 12 सीटें कहीं ना कहीं नीतीश कुमार की पार्टी या नीतीश कुमार की सहयोगी पार्टियां जैसे मुकेश सहनी की वीआईपी या फिर हम, जी हाँ, जी हाँ, यह तमाम पार्टियां अगर आकर जुट जाती हैं तो तेजस्वी यादव की सरकार बन जाएगी। और प्रेस वार्ता करने वाले मृत्युंजय तिवारी ने साफ तौर पर यह बात कहा था कि बिहार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। बिहार की सियासत में जहां बीजेपी के नेता ही सवाल खड़े कर रहे हैं, बीजेपी के नेता ही जहां परिस्थितियों के मुख्यमंत्री माननीय सीएम नीतीश कुमार को बता रहे हैं। जी टूना जी पांडे का एक बयान सामने आया था, जो बीजेपी के एमएलसी हैं, उन्होंने साफ तौर पर शहाबुद्दीन जी के निधन में जाते हुए यह बात कह दिया था कि परिस्थितियों के मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार हैं। और उसके बाद में जेडीयू के प्रेस वार्ता करने वाले जी साफ तौर पर यह बात कह दिए कि अगर यह जेडीयू की ओर से किसी भी नेता का बयान आया होता तो बीजेपी जी ढोल पीट रही होती, लेकिन बीजेपी ने अभी तक कदम नहीं उठाया। जिसके बाद में यह साफ है कि जेडीयू और बीजेपी में क्या सब कुछ ठीक नहीं चल रहा, क्या आने वाले दिनों में तेजस्वी यादव की सरकार बनेगी। लेकिन अगर आप भी इस बात का समर्थन करते हैं और चाहते हैं कि बिहार में एक नए पार्टी को जी आपको बता दें कि सरकार बनाई जाए और बिहार में माननीय सीएम तेजस्वी यादव बने, तो इस वीडियो को लाइक कर अपना समर्थन दर्ज जरूर करें ताकि आपकी भी समर्थन इस वीडियो को मिल सके। दरअसल आपको बता दें कि बिहार में ऐसे लगभग कई इलाके हैं जहां पर तेजस्वी यादव की पार्टी की जीत हुई थी, लेकिन उनके दो या चार वोट से विधायक हारे थे, जिसको लेकर लंबे समय तक विवाद भी चला और कोर्ट में भी यह विवाद चलता रहा, लेकिन कुछ भी हाथ नहीं लगा। लेकिन अब क्या कुछ होगा विस्तार से बताएँगे। साथ ही साथ आज की बड़ी खबर में आप जान लीजिए कि जहाँ कोरोना का एक तरफ़ आंकड़े कम आने के चांस हो रहे हैं, जहाँ पर पेशेंट कम मिल रहे हैं, रैपिंग टेस्टिंग की जा रही है, लगातार देश में कोरोना के धीरे धीरे आंकड़े कम हो रहे हैं, तो अब लोगों के द्वारा कोरोना का भय और भ्रम खत्म होने लगा है, जिसके साथ ही अब लोग कोरोना से डरने का कार्य नहीं कर रहे हैं। लेकिन यह बहुत ही खतरनाक हो सकता है। कोरोना की तीसरी लहर आने से पहले आपको सतर्क होने की जरूरत। देश में तीसरी लहर के आने का संकेत मिल रहा है, जो कि आपको भी काफी ज्यादा प्रभावित कर सकती है। दरअसल देश में तीसरी कोरोना की लहर ना आए, जिसको देखते हुए आपसे लगातार सरकारें रिक्वेस्ट कर रही हैं। संपूर्ण लॉकडाउन के बावजूद भी लॉकडाउन में जहाँ एक तरफ थोड़ी बहुत रियायतें सरकार दे रही है, तो लोगों को कोरोना और कोरोना से जुड़ी बीमारियों का डर और भ्रम दूर होने लगा है। ब्लैक फंगस या व्हाइट फंगस या तमाम वह बीमारियाँ जो संक्रमण से फैल रही हैं, यह काफी खतरनाक है और आपको इनसे बचने के लिए प्रोटोकॉल का पालन करना बेहद जरूरी है, जैसे मास्क लगाना, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना और समय पर घरों से बाहर निकलना, बिना अनावश्यक कार्य घरों से बाहर ना निकलना, इन तमाम प्रोटोकॉल का पालन करना बेहद जरूरी है। लेकिन अगर आप इन प्रोटोकॉल का पालन नहीं करते हैं तो आप कोरोना को निमंत्रण दे रहे हैं और मौत को इस बात को लेकर निमंत्रण दे रहे हैं कि आप हमारे घर पर आए, और यह आपके लिए खतरनाक तो है ही, लेकिन आपके परिवार के लिए भी खतरनाक है। आप सतर्क जरूर हो जाइए। अगली बड़ी और महत्वपूर्ण खबर पर बढ़ते हैं, जहाँ बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने बड़ा ऐलान कर दिया है। दरअसल यह ऐलान उन जातियों के लिए, उन दो जातियों के लिए विशेष रूप से किया गया है जो कि निचले वर्ग की आती थी, और यह जातियों को 10% आरक्षण देने की बात की गई। साथ ही साथ बिहार के जी हाँ तमाम उन युवाओं को अब आरक्षण दिया गया है, तमाम युवतियों को आरक्षण दिया गया है जो मेडिकल या इंजीनियरिंग में जाना चाहती हैं, उनको 30% का सरकार ने आरक्षण दिया है। इस खबर को विस्तार से बताएँगे, उससे पहले आप एक राजनीतिक खबर भी जान लीजिए, जहाँ नीतीश सरकार लड़कियों से जुड़ी हुई तमाम योजनाओं का शुभारंभ करती है, जैसे साइकिल योजना, ड्रेस योजना, और इन तमाम योजनाओं को लेकर कहीं ना कहीं युवतियों को बढ़ोतरी मिलती है, तो दूसरी ओर विपक्ष के तमाम वो लोग सवाल भी खड़े करते हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि नीतीश सरकार के इस योजना से बिहार को बड़ा लाभ पहुँचा है? तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा। क्या सरकार क्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और तमाम इस योजना के तहत होने वाले कुछ कार्यों को आप अगर सजेशन देते हैं, अगर यह सही मानते हैं तो आप कमेंट में जरूर लिखकर बताइएगा। लेकिन साथ ही साथ आप बता देते हैं कि सीएम नीतीश कुमार पर कहीं ना कहीं संकट दिखाई दे रहा है, जहां एनडीए के तमाम कुछ घटक दल जी हां तमाम बातों को कहते हुए नजर आ रहे हैं और नीतीश कुमार से असहमति दिखाई दे रहे हैं, जिसके बाद में क्या नीतीश कुमार की चलने वाली यह एनडीए की सरकार छह महीने ही बीते हैं कि आने वाले कुछ समयों में डगमग हो जाएगी, कि आने वाले कुछ समयों में यह सरकार गिर जाएगी। यह हम नहीं कह रहे हैं, यह राजनीतिक गलियारों से होने वाली हलचल का एक छोटा सा रूप है। अगली बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर बढ़ते हैं। दरअसल सरसों ऑयल की कीमत तो बढ़ गई, सरसों ऑयल की कीमत लॉकडाउन के लगते ही 200 को पार कर गई। हेल्थ गार्ड या आरसीएम के वो तमाम रिफाइन या तमाम वो चीजें लेते हैं सरसों ऑयल हो तो इसकी कीमत आसमान को छू रही है। कोई सरसों ऑयल अढ़ाई सौ तो कोई सरसों ऑयल कहीं ना कहीं 170 में भी मिल रहा है। नकली सरसों ऑयल मार्केट में काफी ज्यादा मौजूद है जो आपको एक सौ तीस रुपए में मिल जाएगा। लेकिन अगर आप इन सरसों ऑयल का सेवन करते हैं तो डॉक्टरों की सजेशन माने तो कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी आपको हो सकती है, लेकिन आपको इनसे सतर्क रहने की जरूरत है। दूसरी ओर आपको बताते हैं कि इस कालाबाजारी का सबसे बड़ा राज क्या है, जहां सरसों ऑयल की कीमत तो बढ़ गई लेकिन सरसों का कीमत नहीं बढ़ा। और ऐसी बात को लेकर दरअसल देश के किसान काफी ज्यादा नाराज हैं। देश के किसान इस बात को लेकर नाराज हैं कि जो सरकारें करनी चाहिए थी वो अभी तक क्यों नहीं कर पाई, सरकारें ने अभी तक इसको लेकर कोई बड़ा कदम क्यों नहीं उठा पाई। सरकारों को जहां सरसों ऑयल की कीमत के साथ ही सरसों की कीमत भी बढ़ानी चाहिए थी, वहां सरसों की कीमत नहीं बढ़ पाई, जिसके बाद में कंपनियों को भारी मुनाफा हो रहा है लेकिन किसानों को भारी नुकसान, जिसको देखते हुए सरकार और सरकार के तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। सरकार के ऊपर क्या आपको भी इस कालाबाजारी को लेकर सवाल खड़े करना है या नहीं, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। अगली बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर बढ़ते हैं। देश में अभी तक ऐसे कई परसेंट लोग हैं जो बगैर ड्राइविंग लाइसेंस के चलते हैं। बगैर ड्राइविंग लाइसेंस कार चलाना, बाइक चलाना यह आपके लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है, लेकिन आपके साथ आपके सामने वाले व्यक्ति को भी यह खतरनाक हो सकता है, जिसको देखते हुए ट्रैफिक पुलिस जगह जगह पर लगे लॉकडाउन के अंदर भारी चालान भी की है। लगे लॉकडाउन के अंदर काफी ज्यादा डीएल को लेकर चालान किया गया है और यह आंकड़े साफ तौर पर बताते हैं कि बिहार समेत कई राज्यों में किस तरीके का माहौल है। ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपने अभी तक नहीं बनाया तो बिहार उन राज्यों में से आता है जिन राज्यों में ऑनलाइन ड्राइविंग लाइसेंस के बनाने की प्रक्रियाएं शुरू है। आप भी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यह बेहद ही आसान और सरल है, जिसके बारे में आप ऑनलाइन जानकारी लेकर आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। अगली बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर बढ़ते हैं। दरअसल आज की यह बड़ी खबर जान लीजिए, जहां किसानों को लेकर सरकार लगातार नई और बड़ी स्कीम लाती है, तो अब किसानों को लेकर यह बड़ा अपडेट आ गया है। किसान अगर 200 पेड़ लगाते हैं तो सरकार उनको भारी छूट देने वाली है। 200 पेड़ लगाने वाले किसानों को सरकार ने अब आठ महीने सेवक और तीन महीने आपको बता दें कि काफ़ी पैसे देने की बात कही है, जिसमें आपको जी हाँ एक आ, आपको मात्र 200 से अधिक या 200 के आसपास पेड़ लगाने हैं। इस पेड़ लगाने के लिए आपको प्रोत्साहन राशि तो दी जाएगी, लेकिन सम्मान भी दी जाएगी। पेड़ लगाना बेहद ज़रूरी है और किसानों से यह अपील हमारी भी रहेगी कि आप भी पेड़ ज़रूर लगाएँ। सरकार के साथ आने वाले भविष्य के लिए यह बेहद ही ज़्यादा यह फायदेमंद है और फायदेमंद के साथ आप बिहार की लीची और बिहार के आम जैसे तमाम चीज़ों को जी आप प्रमोट कर सकते हैं। तो आपको बता दें कि आने वाले दिनों में बिहार में लीचियों की काफ़ी ज़्यादा मांग है, जिसको देखते हुए आपको लीची ज़रूर लगानी चाहिए। आज इतना ही, हमारे साथ बने रहेगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।